आप सबको पता है सी स्रीशा मैं डॉर्टर आज मतलब आभी मैं सुसुराल आई हूं मेरे यहां पे उमर्गा है मेरा सुसुराल तो यहां से हम लोग हमारा कुल दैवत है वहां जा रहे तब उसका नाम है जटा शंकर वह एक मुलाज नाम का एक छोटा सा विलेज है वहां पे है और उमर्गा से कुछ तो 10-11 किलोमेटर है तो आभी हम वहां पे जा रहे है तो मैं आज आपको शो करने वाली कि वहां का टेंपल कैसा है यहां तो चलो मिलते हैं फिर टेंपल पे अभी on the way है मुलाज के हम आभी उमर्गा में है तो हम आमारी कार में अभी उधर जा रहे यहां आप देख सकते हैं यहां बेभी आभी बहुत अच्छे रोड वगरा बन गए सब लाइट भी कितने अच्छे लगे हैं पूरे स्टेट लाइट थोड़ी सी धूब भी है तो हमने सुबह सुबही प्लान कर लिया कि चलो आज गूम के आते हैं और थोड़ा सा फूल द तो चलो गाइस अभी हम उतर जा के फिर मिलते हैं कि आप देख सकते हैं अभी हमें हाइवेटाथ हाइवेट ही है यहां से अजुको से लेफ्ट के लिए मुलस के लिए मतलब जहां पहुत जार रहें ढरएं किमिका और पूर कंपना प्लेट इद दो आउटल पर दम इन हरा है यह स्ट्रेट जाएंगे है यह जो अशनके को तेख सकते हैं लिए आरा है यहां पे यहां आप फार्म है यहीं से पासी फाम और ऊपर फैर और आप कि अगा एप है आप घॉल और यहां लिए छोटशा बीज बना यहां से हम जा रहे लपड़ साइड में फोटा-सा ऑटे रहे है राइट साइर ही धरसे भी ऑटर दिख रहे कितना अच्छा भी हुआ रहा है आप देख सकते है यहीश यहं, आभी हम जा रहे है गुर्स विक आ गया है देख सकते हैं आप लोग कि अहल नग fortun क मान है, यहां से आप अंतर इंटर कर रहे है यहां पर सामडे एक श्टैचु बना है इसको आपी बोल दे संभाजी महाराच चोक मुलच देख सकते हैं पर स्टेशू अभी हम लोग आ रहे हैं इंटर किया है हम लोगोंने पूरा देख सकते हैं पर छोटा सभी देख यह आपर ट्रैक्टर दिख रहा है जोटा सा दो यहापर सब के घर में ट्रैक्टर वगरा रह है जोगा कि रिख आप यह यहाँ है कि देख रहे हैं कि वे गू अरह को इप शगर करें लगिएफ यह सब देख है आप रहाएं कितना चले हुआ रहे हैं यह लोग यह कोई कंड चार रहे लोगैं है आप आप यह दिख ह्रह हैं जो राइट साड में कमान दिख रहे हैं, वहां से हम लोगों को अंदर एंटर करना है, यहाँ पे है जटा शंकर का टेमपल, तो यह देख रहे हैं, यहाँ पे श्रिवाजी महाराज का स्टैचू भी लगा हुआ है, कि इतना अच्छा लग रहा है देख सकते हैं, और यहाँ स मैं आपको दिखा थी को अच्छे से, हाँ आप देख सकते हैं, इस पे लिखा है स्टी जटा शंकर देवस्तान मुलच, और यहाँ पे जो है, साइडस में तो नंदी भी लगे हुए है, देख रहे हैं, चलो आभी तो हम आंदर एंटर कर रहे हैं, येस, देख सकते हैं, आप देख सकते हैं, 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 यहां सामने भी यह बन रहा है मतलब कोई आगर यहां पर गेस वगर आता है तो उनको रहने के लिए एक बिल्डिंग बन रही है यहां पर पूरी यह देखते है राइट साइड में चोटा शेंखर टेंपल है तो अभी हम चलो कार से उतर के मैं आपको पूरा व्यू दिखाती हूँ अंदर से वगरा मंदिर का तो हे गाइस हम लोग यहां पर आ रहे है आप देख सकते है टेंपल पूरा येस यहां पर भी राइट साइड में चोटा सा इधर छोटा से एक शिवलिंग है और यहां पर भी एक वाइट कलर का छोटा सा टेंपल है और यहां पर भी एक श लंस्स पर ये इश्यो लिन्ग है येस शम्भो आप यहाँ पर देख रहे के से के स्ट्रक्चर खिया है है इसका पूरे ब्लू कलर के बने हुए साइड में कॉलम, यहाँ पे भी देख सकते हैं, ब्लू कलर के कॉलम बने हुए है, पूरे, यहाँ पे आप देख सकते हैं, नंदी है, नंदी भगवान, बतलब एक छोटा नंदी भगवान है, यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा नंदी भगवान है, यह स्रीशा, स्रीशा say hi स्रीणिवास say hi चलो आप히 हम सब लोग मंदिन में और यहाँ पे जो यह चन्दन जो होता है इसे करके यहाँ से चन्दन मिलता है तो लगाना है देख सकते है, भी मेरा हस्बन स्रीशा को लगा रहा है मुझे भी, मुझे भी हाई नीचे जा रहे हैं तरहे देख सकते हैं अप league सैड़ी का अब बड़ा नंदी है वाव मैं आपको पूरा दिखाथीव लेट ऑस्टायड से है देख सकते हैं आप पूरा में आपको left side से right side से दिखा रही हुग चलो त अभी हम लोग अंदर जा रहे हैं और यहाँ से अभी ओ जो कड़स है हो भी दिख रहा है आपको कड़स दिख रहा है देखो दिखाते हुह neither अच्छा लग रहा है चलो तो अभी अंदर हम लोग एंट्री करते हैं जो डोर है इधर से अंदर एंटर करते हम लोग चलो अच्छा नमश्यवाई गिला है थोड़ा सा तो पानी पूरा पानी आया हुआ है बीश में बारिश होई थी तो शायद मंदिन में बहुत बर ऐसे होता है जो ज़्यादा बारिश होती है थो थोड़ा सा पानी अंदर आ जाता है तो आप देख सकते हैं यह पी जो चार कॉलम लगे हुए वाइन चू थ्री फॉर यह भी पूरा कलरफुल है तो पूरा ऐसे पत्थर से बना हुआ है यह साब देख सकते हैं तो चलो हम लोग इदर से अंदर से चलते हैं अंदर पूरा पानी है आज तो अंदर देखिए एक मुर्ति कितनी सुन्दर मुद्धी है वाप पानी है पूरा आज अंदर दीरे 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 जा रही हुए आप मंदिर देख से एक्चलि में अंदर ने आभी हुए मंदिर तो लॉक है मतलब यहां से मैं इधर तक आई हूँ थोड़ा सा लेट हुआ इसले बंद हुआ है तो आप देख सकते हैं जटा शंकर बगवान है कितनी सुन्दर कितना सुन्दर शिवलिंगे आप देख सकते हैं जए शंभो ओम नमेश शिवयर हम लोग ऐसे बोलते हैं जटा शंकर महराज की जए ऐसा आप देख सकते हैं येस मैं आपको पूरा दिखा रही हूँ पाणी है पूरा अंदर पाणी है आप देख सकते हैं चरो दर्शन करके मैं आभी बाहर जा रही हूँ आपको मैं आभी बाहर कभी हो दिखाती हूँ पाणी है इसलिए मैं भी दीरे दीरे चल रही हूँ स्लीप होने के जाने से से यहां पर चलो मैं बाहर आ कई फाइनली यह साम देख सकते हैं कुछ-कुछ लोग आये है दर्शन करने के लिए यहां पर दिख रहा है आपको यहां पर एक छोटो सननंदी दिख रहा है यह यहां पर बैटके जो चंदन है न उसको निकल रही है आप देख सकते हैं येस आपको आट इससे दिख थोड़ा सा इसके ऊपर लाइट कम पड़ रहा है स्रीशा क्या कर रही हो तुम सिशा यहां बैटके जहां पर जो चंदन मिलता है उसको इसे राउंड राण घूमा के वो चंदन निकल रही है बैटके सिशा से हाई सिशा से हाई है यह बहुत सारे बच्चे भी आयो हुए खेलने के लिए येस ओभी सिशा के साइड में बैठे है सब सब हाई बोलो देख येस हम अभी यहां मंदिर के लेट साइड में से अंदर थोड़ा जा रहे है यह देख रहे हैं मंदिर का कडस वगेरा और यहां पे जो पानी का कुंड है जो बच्चे दिख रहे है वहाँ पे और उसके तो शामने हो जो बीग बला ट्री दिख रहे है वो पीपल का ट्री ह इस कितना मुप भीख रहें कितना बड़ा ऐसा को इसके उपर बहुत बार बहुत ज्यादा मंगी रहते हैं इस तो हम अब उदर जा रहे है ओ पेड़ के पास ही ऑन पेड़ के जा रहें नीचे मेरी बेटी स्रीशा तो बहुत ज्यादा एंजोई करें उसको पाणी बहुत अच्छा लगता है और लॉक्डाउन के बाद थोड़ा भी अभी बच्चे बाहर निकालने लगें तो बहुत मज़ा आ रहा है उसको सब चीजी देख देखके देख रहें आप इ इतना बड़ा ट्री है पीपल का ट्री बाप बहुत बड़ा ट्री है और यहां का एक और भी है जो जोटा शंकर है यहां पर एवरी येर मतलब मतलब जो जोटा शंकर भगवान की शादी बोलते है और रहता है मतलब मैरेज उनका तो फंक्शन रहता है मतलब पूरे सब गा बोट जा रहा है बहुत जाधा हवा है वेधर अच्छा है। दूप भी नहीं है। आप देख सकता हमतर दिन के उपर गाए हूं कि तोड़ा थोड़ा में जाए हूं। आप देख सकते हैं यहाँ पर हम लोग आ गए है इनर्सिया भगवान का मंदिर है छोटा सा पेड़ के नीचे पीपल के यह जो बच्चे है एक क्या करें भगवान के पर देख सकते हैं आप सीशा भी देख रही है उसको बहुत क्यूरियसिटी लग रही है कि इस सब दाता लो कोई-कोई लोग मतलब नवस मतलब उनकी कोई इच्छा विश्पूरी करनी है तो बोलते हैं कि मेरी विश्पूरी हो जाए तो मैं यहाँ पी चुटा चुटा पानना जो होता है बच्चों को मतलब तो ऐसे बानते हैं यहां के यह मतलब लोगों को ऐसे माणना है तो आप देख रहे हैं जो पेड़ है पीपल का नीचे का पूरा इसका जो है ओ कितना है बड़ा दिख रहा है कितना हेवी लग रहा है आप देख सकते हैं बहुत पूराना पेड़ है तो मुझे एक जक नहीं पता कितने साल पूराना है पर बहुत जादा पूराना पेड़ है अभी हम उसको राउन लगा रहे हैं तब उस पेड को अच्छे हावा है यहां पे अधर अधर लग रहा है तो हम दोग यहां से अभी राउन लगा रहे हैं आप देख रहे हैं साइड से भी येस को फिर एक बार दिखाती हूँ क्लियर एकदम इनर्सिया भगवान है नर्सिया भगवान की मुर्ति है तो हम रिटन जा रहे हैं इस पेड के पास से वावा पस टेंपल और टेंपल के उधर बाहर हमारी कार पार्क की है हम लोगों ने आपको जो राइट साइड में दिख रहा है उसका तो हम रिटन जा रहे है अभी हर एक के लाइफ में कुल देवत का बहुत ज्यादा इंपोर्टन्स होता है तो मुझे भी होता है कि जब-जब मैं यहां सवसुराल में आ जाओ तो मेरे कुल देवत पे आके यहां पे आके इसका दर्शन लेले जटा शंकर भगवान का ऐसा बोलते कि बहुत जागरुत देवस्तान है यह जटा शंकर मतलब वीश कंप्लिट होती है मतलब हर एक का मानना अपना मानना होता है तो मुझे आच्छा लगता है यहां पे जब मैं आती हो तो आना स्रीशा भी आभी मेरी बेटे भी यहां पे मज़ा कर रही आने के बाद मुझे रखता है कि उसको भी दर्शन करना चाहिए जब जब आते हैं तो ये जो बच्चे है देख रहे हैं आप चड़े हैं मज़े कर रहे हैं बहुत ज़्यादा हैं लोग भी और जो बुरूज बोलते हैं बुरूज मतलब इसको एंग्णिश में क्या बोलते हैं पड़े देख रहे हैं आप लोग यहां पे दो दिख रहे हैं बुरूज यह साइड में दो है उस साइड में भी दो है यह वाइट कलर के जो है बुरूज बोलते हैं यहां पे दो है और लोग आए यहां पितब से देखो आप देख सकते हो बच्चे कैसे भाग के भाग के उपर चड़ रहे हैं तो कितना एक्टिव है लोग देखो स्कुल की छुटी है तो यहां के मज़े कर रहे हैं सब बच्चे आपने दोस्तों के साथ और मेरी बैटी स्रीशा भी बोल रही है मुझे भी जाना है उसको पापा के बोल रहे हैं कि मुझे भी जाना है देख सकते हैं आप लोगों कितने मज़े कर रहे हैं स्रीशा कासे बाटते है तुला इचले हम लोग मराठी है तो मैंने उसको मराठी में बात कर रहे हैं उसको हिंदीतना नहीं समझता है येस आप देख सकती है स्रीशा भी उन बच्चों के साथ बैठी है मज़े कर रही है हो भी वो बोल रहे कि मुझे उपर चचड़ना है व हमने उसको इतर बिठाया है वो भी मज़े कर रही है यहां पर आके आपको सब दिखा जाटा चंकर के बारे में आपने देखा और अगर आपको बहुत अच्छा लगा हो तो मुझे जरूर्ड कमेंड करके बताएगा और अभी तक आपने मेरी चानल को लाइक नही किये तो प्लीज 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 लाइक मार चैनल、 Bailey Спасибо से लाइग दिखाएगर माय चैनल & शेड सब्सक्राइग खना है वाई भाई All टक्राइग और सृटैत klein आपको लाइग ने काहिए जाएगो